Welcome students. So I welcome you to standard 10th. और यहाँ पर हम mathematics पढ़ेंगे. Students, आपको यहाँ बहुत ही अच्छे दरीकेते mathematics पढ़ाई जाएगी. और खास करके 3 चीजों का बहुत ख्या लखा जाएगा. Number 1. Understanding. आपको सारी चीजे ऐसे पढ़ाई जाएगी ताकि बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा. आपको कोई डाउट नी रहेगा कही पर. अगर अभी तक आप math से डरते थे तो वह दिन गए, अब अच्छे दिन आने वाले हैं और आपको math में सब कुछ बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा. This is my guarantee to you. Second point students जो है, वो है fun. तो पढ़ने मजा भी आना चाहिए. आपको बड़ा मजा आएगा mathematics पढ़ने में. और आपको ऐसा लगे है कि यार मैं और और पढ़ना चाहता हूँ. Students, यह सुनके आपको थोड़ा surprise हो सकता है, लेकिन जो बच्चे हमारे courses करते हैं, उनके साथ ऐसा ही होता है. In fact, students, हम आपको यह भी बताएंगे कि math कैसे real life में use होता है. कई बच्चों को लगता है कि math में तो क्या है, numbers होते है, variables होते है, अजी अजी चीजी होते है, हमका real life से क्या use है? कि students, हम आपको real life से connect करके बताएंगे. और number three is students, third point, marks in exam. लेको students, यह सब तो अच्छा है, लेकि exam में marks भी आने चीए, numbers. तो fine. तो students, numbers के बादे में तो आप lower classes में बहुत पढ़ चुके है, जैसे आपको पताएंगे कि natural numbers क्या होते है, one, two, three, four, five, up to infinity. यह सारे क्या होते है, natural numbers. फिस students, आपको यह भी पता है कि whole number क्या होता है, बताएंगे आप मुझे. यह सारे जो numbers है, natural वाले, वो इसमें आप डाल लो, और एक zero लाके इसमें डाल दो, यह क्या बन जाता है, whole number. इसके बाद, integers क्या होते है, यह भी आपको पता है, यह सारे natural numbers इसमें डाल दो, फिस students, उनके negatives भी इसमें डाल दो, और वो जो zero था वो भी इसमें लाके डाल दो, यह क्या हो जाता है हमारा, integers, यह सब तो आपको पता ही है, यहां पे हम थोड़ी बात करना चाहते है, fractions की, तो fractions के बारे में तो आपको पता ही है, जैसे कुछ बड़ी basic example लेंगे, जैसे कि एक fraction लेलिया मैंने half, एक fraction लेलिया मैंने one by three, अब इन fractions को हम decimal में convert कर सकते है, और आपको पता है कि इसको decimal में convert करेंगे, तो point five आएगा, लेकिन फिर भी मैं convert करके दिखाता हूँ, बहुत quickly, इससे divide करते है, लोगर क्लास में आपने पढ़ाई है, क्योंगी divide नहीं कर सब तो decimal डालेंगे, यहाँ 0 आएगा, फिर यहां पर five लिखेंगे, five into two is ten, यहाँ पर आगया zero, यह decimal आगया हमाना that is point five, तो यह सब हमें पता है, वैसे one by three को भी decimal में कैसे convert करेंगे, three से one को ऐसे divide करेंगे, अभी आपको decimal डालना पड़ेगा, यहाँ 0 आएगा, अब यहाँ पर three लिखेंगे, तो three into three, that is nine, you are left with one, अभी भी remainder zero नहीं आया है, तो एक बार decimal डाला बाए तो आप zero डाल सकते हो, three यहाँ पर लिखोंगे, three into three is nine, then you are left with one, यहाँ पर जो हम डिवीजन कर रहे थे, तो remainder जो हमारा zero आ गया था और division complete हो गया था, इसलिए decimal is simply 0.5, इस fraction is simply 0.5, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि यह division complete ही नहीं हो रहा है, तो आप यह करते जाओ, करते जाओ, और यहाँ पर three बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, तो यह जो हमारा fraction है वो आ रहा है कितना, 0.33333 और यह आता ही जाएगा, क्योंकि division का भी complete ही होगा, समझ में आ यह इस तो आपको बात ही, जिसा आपको पता भी होगा, और आपको यह भी पता होगा कि इस तरह से, जो decimal हमारे पास आया, उसको लिखने का तरीका होता है, 0.3 और उपर एक बार बना देते हैं, बार का मतलर है कि three repeat होता जाएगा, up to infinity, right? सो देखो, जब हम fraction को decimal में convert करते हैं, तो दो टाइप की decimal होना सकते हैं, एक तो ऐसा decimal जो की खतम हो गया है, और एक तो ऐसा decimal जो खतम नहीं होता है, repeat ही होता जाता है, I hope you get this, ऐसे बहुत सारे fraction के साथ आप ट्राइकर के देख सकते हो, जैसे आप देखो, मैंने कुछ और decimal लिखे हैं, ध्यान से देखना, जैसे 5 by 20, इसको आप डिवाइड करोगे तो 0.25 आएगा, कैसे डिवाइड करना ही आपको पता है, 4 by 10 इसको डिवाइड करोगे तो 0.4 आएगा, और डिवीजन चलते ही जाता है, यहां पर बार का मतलब है कि, वापस से यही सारी चीज़ आएगी, यहां पर वापस से क्या आएगा, 571428, तो उसके बाद वही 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 वही, इसको आप करेंगे तो आएगा 3.33, उपर बार मतलब 3333 चलता ही डएगा, इसको आप डिवाइड करेंगे तो आएगा 1.81 बार, 81 बार मतलब 81 फिर 81 फिर 81 फिर 81 ऐसा ही चलता रहेगा, समझी मियारी बात, तो ऐसे आप बहुत सारे fractions अपने से ले लेके उनको डिवाइड करें देख सकते हो कि क्या होता है, तो हमेशा क्या तो decimal आएगा ऐसा जो कि end हो जाता है, या फिर fraction आएगा ऐसा जो कि चलता ही जाता है, ठीक है? और उसमें खास बात ही होती है कि चलता जोड़ जाता है लेकिन जो decimals हैं, वो बार में repeat होते हैं, repeat होते हैं, और यह उनको लिखने का तरीका है, I hope you understand this student, तो इस type के जो decimals होते हैं, students इनको बोते हैं terminating decimals, और इस type के जो decimals होते हैं, जो कि अंत नहीं हो रहा है जिनका, उनको बोते हैं non-terminating decimals, I hope you get this, अब बात करेंगे students बड़ी important, decimal numbers, जैसा हमने देखा है students, decimal numbers जो है, वो दो type के होते हैं, एक होते है terminating और दूसरे होते है non-terminating, terminating मतलब जो end हो जाते हैं, उसके कई सारे examples हमने देखे, जैसे 0.5 था और यह सब भी था, जो खत्म हो जाते हैं, लेकिन जो non-terminating students, वो further 2 type का होता है, थ्यान देंगे students, एक होता है recurring और दूसरा होता है non-recurring, देखो, इसके भी कुछ examples हमने देखे थे, जैसे हमने देखा न, 0.3 bar और यह सब भी देखे थे, तो यह सब non-terminating थे, non-terminating क्योंकि खत्म नहीं हो रहे, रहे, recurring भी बोल रहे, recurring बोलने का मतलब है कि, कुछ particular digits है, वो ही repeat होते जाते हैं, तो इनको बोलते है, non-terminating as well as recurring, समाझ में आड़ी बाल है, अब देखो, यह कौन सी category है decimals की, तो students, देखो, suppose करो मैं कोई ऐसा decimal लिखू, 5.23450179, पर ऐसे में बोलता ही जाओ, कुछ भी digits बोलता ही जाओ, बोलता ही जाओ, बोलता ही जाओ, तो यह कैसा decimal है, non-terminating तो है, क्योंकि हम बोलते जा रहे हैं, तो कभी खत्म नहीं होगा, क्या यह जो decimal है वो इनकी तरह है, नहीं, यह खत्म नहीं हो रहे हैं, लेकिश में कुछ digits है जो repeat होते हैं बार-बार, ठीक है, एक pattern है, यहां पर कोई pattern नहीं है, डिसिमल के बाद कुछ भी रैंडमनी डिजिट्स आते जाएंगे, आते जाएंगे, आते जाएंगे, तो वो non-terminating है, और साथ में को बोलेंगे, non-recrean, समझ में आ रहा है, इसमें और इसमें difference आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत असानी से, जैसे और कुछ आप ले लो, जैसे 10.012555967, ऐसे कुछ बोलता ही जाओ, बोलता ही जाओ, तो कोई pattern नहीं है, तो non-terminating as well as non-recrean, ऐसे decimals आप पहली बार नहीं देख रहे हो, आपने lower class में भी देखें, जैसे आपको याद नहीं हो, जैसे root 2, root 2 की जो value होती है, हमने lower class में देखा, आपको याद करने के ज़रू होती है, वो चलती ही जाती है, चलती ही जाती है, तो non-terminating decimal है वो, और उसमें कोई pattern नहीं हो होती है, non-terminating, और क्यों कोई pattern नहीं है इस टाइप से, तो non-recring, समझ में आरी बत, हो सकता है, आप थ्रहा सा confused हो रहे हो, क्योंकि root 2 को कई बार सिफ 2 decimal तक इस तरह से लिख देते हैं, और root 3 को कई बार 2 decimal तक इस तरह से लिख देते हैं, और बहुत सारे questions में हो सकता है, lower classes मे आपने root 2 और root 3 को ऐसे ही लिखा हो, ठीक है, तो हो सकता है, फिर आप confused हो रहे हों कि root 2 और root 3 की value तो अगर यह है, तो वो तो इस category में आनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं है, root 2 और root 3 की value होई है, जो मैं पहले आपको बताला था, लेकिन अगर कोई problem आपको solve करनी है, कोई numerical आपको solve करना है, तो obviously आप यह रखके अगर solve करोगे तो बहुत complicated हो जाता है, इस तरीके से round off करके हम उनकी approximate values करते हैं, questions में, समझ रहो बात को, लेकिन actually में root 2 की value ऐसी होती है, root 3 की value ऐसी होती है, I hope you get these students, तो students आपको यहां पर समझ में आ रहा होगा कि, तीन टाइप के final decimal ह हो गए मारे पास, एक जो end हो जाए, दूसरा जो end नहीं हो लेकिन repetition हो, और तीसरा जो end नहीं हो उसमें repetition भी नहीं हो, और उन तीनों के ना आपको बिल्कुल याद होने चीए, non-terminating, इसको वह लेंगे non-terminating recurring, इसको वह लेंगे non-terminating, non-recring, fine, अब एक और important चीज आप देहा मिलता है या फिर ऐसा मिलता है, इस टाइप का decimal मिला था क्या? नहीं, students, that is very important point कि ये दोनों जो types है, ठीक है, can be obtained from a fraction, मता जो fraction को decimal convert करेंगे, तो क्या ऐसा मिलेगा, या ऐसा मिलेगा, ऐसा कभी भी नहीं मिलता है, students, please keep this in mind, तो लिख भी सकने, cannot be obtained from fraction, ठीक है, अब देखू students, इसका उल्टा भी true होता है, जब fractions को आप डिवाइड करते हो, तो हमें ऐसे decimals मिलते हैं, और अगर आपको ऐसे decimals दिये हुए हैं, तो आप उनको fraction में convert भी कर सकते हो, please note, fractions को डिवाइड करने पर ऐसे decimals मिलते हैं, और अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ऐसे decimals क तो आप fraction में convert भी कर सकते हो, अगर ऐसे decimals दिये में तो, लेकिन आपके पास अगर ऐसा decimal दिया हुआ है, तो उसको कभी आप fraction में convert नहीं कर सकते हो, very important, cannot be converted into fraction, और इन दोनों का रहा हैं नहीं सकते है, can be converted into fraction, कहानी समाझ में आ रही है, बिल्कुल याद हो जाए, बड़ी सिंपल्स यह, fractions को divide करते हैं, तो क्या तो ऐसा, क्या तो ऐसा fraction मिलता है, ऐसा कभी नहीं मिलता है, तो इसका उल्टा भी true है, इन दोनों को fraction में convert कर सकते हैं, इसको fraction में convert नहीं कर सकते हैं, समझ में आ रही बात, अगर द्रोन इस्टेडी के ये वीडियो आपको अच्छे लगड़ें, तो आप प्लीज इनको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट लिखें, अपने थॉट्स बताएं, हमारे जाद शेयर करें कि आप और क्या चाहते हैं, और इतना इन इन इस्टुएंट सबसे